परिचाए, सर, हम एक फल के अंदर बीच क्यों पाते हैं? शाम पादपों में लेंगिक प्रजनन के बाद ही बीज विक्सित होते हैं. लेंगिक प्रजनन क्या होता है, सर? दो युकमकों के मिलने से एक नया चीव उत्पन होता है. इस प्रक्रिया को लेंगिक प्रजनन कहते हैं, सर, पादप का कौन सा भाग लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेता है? बेटा, पुश्प पादपों की लेंगिक अंग होते हैं, इसलिए ये लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेते हैं. ये सुन्दर पुष्प, फल और बीच के रूप में कैसे प्रजनन करते हैं? ठीक है, आओ, हम पुष्पी ये पाथपों में लेंगिक प्रजनन के बारे में विस्तार से जानते हैं, उत्देशे. इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. एक पुष्प के हिस्सों की पहचान करना, पुंकेसर की सनजना और लगु बीजानों धानी की प्रक्रिया को समझना, जायांग की सनजना और गुरु बीजानों धानी यानि बीजांड की प्रक्रिया को समझना, परागन को समझना और परागन के विभिन कार्गों की पहचान क निशेचन के प्रकारों को समझना, भुरून पोश, भुरून, बीज और फल के विकास को समझना. पुष्प के हिस्से, पुष्प अंगों की तीन प्रमुक्ष्रेणियां हैं, प्रजनन अंग, मादा, प्रजनन अंग, नर, और गैर प्रजनन अंग, प्रजनन अंग, मादा, अंडप्या, स्त्रीकेसर, वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय, बीजांट, प्रजनन अंग, न पुंकेसर, पराकोश, डंठल तंदू यानि फिलामेंट, पराक, गैर प्रजनन अंग, पंखुडी यानि दलपुंज, रस यानि वाहिदल, टेपल्स, निशेचन पूर्व घटनाएं, पुषपी पातपों में लेंगेक प्रजनन में निशेचन से पूर्व निम्न घटनाए लगुपी जानु धानी और पराकन का विकास, गुरुपी जानु धानी एवं मादा, युक्मकोद भिद का विकास, पुंकेसर और पराकोश की सनजना, पुंकेसर की सनजना, पुंकेसर में लंबा एवं पतला डंठल तंदू यानि फिलामेंट तथा दुईपालिक सनजना पराकोश होती है। सूत्री विभाजन द्वारा चार आगुनित लगु पीजाणूं या लगु पीजाणूं चतुश्क का निर्मान करती है। पराकण के परिपक्व होने पर उसमें दो कोशिकाएं काईक कोशिका और जनन कोशिका समाहित होती है। जायांग और बीजाण की सनदचना। जायांग जायांग इस्तरी जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है। इसके तीन भाग होते हैं। वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय। इसके अंदर एक गर्भाशयी कोहा यानि कोश्ठक होती है। जिसमें एक-एक अपरा यानि नाड इस्तित होती है। अपरा से गुरू पीजाण धानी या बीजाण निकलता है। बीजांड, एक अध्यावरणी गुरू बीजानुधानी है, इसमें बीजांड काय होता है, जो एक या दो अध्यावरण या संदक्षक आवरण से घिरा होता है. बीजांड के अंग, बीजांड व्रिंत, हैलम यानी फैनिकल, संदिरेखा यानी रेफ, बीजांड काय, भुरून कोश, अध्यावरण यानी इन्टी जूमेंड्स, बीजांड द्वार यानी माइक्रुपाइल और निभाग यानी कैल्चा, गुरू बीजानुजनन और माधा यक्मकोदभित का विकास, गुरू बीजांडों जनन की प्रक्रिया विक्सित होते, बीजांड के बीजांड काय के अंदर घटित होती है, एक प्रासूतक कोशिका, बीजांड काय में बीजांड द्वारी शीर्ष पर विभाजित होती है, एक प्रासूत की ए कोशिका, वाह स्पोरा रॉग्नास कोशिगा, गुरू बीजानों मात्र कोशिगा की तरहा वहवाहार करती है के अर्थशूत्री विभाजन से चार किरुदू का उत्पात होता है जिन में से एक कारिशील होता है और अन्न तीन अप विक्सित यानि अप ब्रस्ट हो जाते हैं। कारिशील गुरू बीजाणों समसूत्री विभाजन से स्त्री यानि मादा युग्म कोदभिद यानि भूण कोश के रूप में विक्सित होता है। मादा युग्म कोदभिद में आठ केंद्री यानि भूण कोश की रजना करते हैं। भूण कोश की तीन कोशिकाएं, दो सहाई कोशिकाएं और बीजांड द्वारी शीर्श इस्तित एक अंड कोशिका अंड उपकरण का निर्मान करती है। तीन प्रदि व्यासांथ, एंटी पोडाल, कोशिकाएं निभागी चोर पर होती हैं। केंद्री ये कोशिका में दो धुरुविये निूकलियाई होती हैं। परागण परागण के नर परागोश से इस्तरी केसर के वर्तिकागर तक इस्थानांतरन या संचारन को परागण कहा जाता है। परागण के अभी कर्म किया कारक। परागण अभी कर्मक ऐसा कारक होता है जो एकी ही प्रजाती के पादप के पुष्प में पराग को नर से मादा के प्रजनन अंक तक इस्थानांतरित करता है। परागण के अभी कर्मक में शामिल हैं वायू, जल, कीडे यानी कीट, तितली, मक्खी, मदमक्खी और भ्रिंग आदी। चमकातर पक्षी और अन्यपशू निम्न चित्र परागण में साहिता के लिए गुंजन पक्षी की लंबी पतली चूँच और पतली पुषपिये नलिकाओं का सह विकास को दर्शाता है। पराग स्त्री के सर संकर्शन यानी पारस परिक्रिया। स्योग्य परागण द्वारा परागकण किसी जनन्चिद्र के मात्यम से एक पराग नलिका उत्पन करने हैं तू वर्ती कागर पर अंकुरित होते हैं। परागकण के तत्व अंडाशय में इस्थित बीजान, बीजान्ड द्वारी शीर्ष तक पहुँचने के लिए पराग नलिका के मात्यम से गमन करते हैं। इसके पश्चात पराग नलिका तंतु रूप समुच्च के मात्यम से एक सहाई कोशिका में प्रवेश करती है। एक नर युगमग अंड कोशिका की ओर गती करता है और केंद्रक के साथ संगलित होता है। इस तरह युगमग संलयन पून होता है। निशेचन पश्च घटनौ में शामिल है। भुरुण पोश का विकास। बीजांड बीच के रूप में ऑर अंटाशे फल के रूप में विकसित होना। भुरुण पोश कोशिका बार बार विभाजित होती है। तथा एक त्रिक गुनित भुरुण पोश उतक की रचना करत इन उद्गों की कोशिकाएं संदक्षित खाज्य समगरी से पूरित होती हैं और विकाशील भुरून की पोशक्ता के लिए उप्योग की जाती हैं। भुरून विकाश गोलाकार, हड्याकार तथा परिपक्व भुरून के निर्मान के लिए युगमनच प्राक भुरून का समसूत्री विभाजन होता है। भुरून की सनचना एक भुरून में समाहित होते हैं। एक भुरून ये अक्ष, दो बीजपत्र यानि डाइकोट में और एक एक बीजपत्र यानि मोनोकोट में। बीज पत्र के स्तर के उपर भ्राणिये अक्ष की प्रोटीन यानि एपिकाटील बीज पत्रोप्त्रिक होती है, जो प्रांकुर या स्तंब स्रे पर प्राया समाप्द होती है. बीज पत्राधार में बीज पत्रों के स्तर से नीचे बेलनाकार प्रोटीन जो की मूलांत सिरा या मूलच के शिर्शांत पर समाप्द होती है बीज और फल का विकास निशेचित पीजांट बीज बनता है अध्यावरन बीज का आवरन बन जाता है जिसे बीज चोल कहते हैं परिपक्व बीज दो प्रकार के हो सकते हैं एल्पूमिनियस और घैर एल्पूमिनियस फल एक परिपक्व अंडाशय होता है जिसके अंदर बीज होते हैं अंडाशय की दिवार फल की दिवार यानि छिलके के रूप में पतल जाती है जिसे फल भित्ति कहते हैं मांसल फल के फल भित्ति में शामिल है अंता फल भित्ति यानि बीज के चारों ओर मद्दे फल भित्ति यानि मांसल भाग वाहे फल भित्ति यानि तोचा क्या आप जानते हैं पराग कड़ों को शरकरिक विलियन, विलियन की सांद्रिता दो प्रतिशत से 20 प्रतिशत के बीच में डाल कर पराग नलिका के उत्पादन को कृत्रिम तरीके से उत्प्रेरित किया जा सकता है, सारांश. आईए हमने जो को सीखा उसे संक्षेप में दोहराएं. गुरू बीजानुधानी प्रक्रिया के बाद एक साथ कोश किये एवं आठ नुकली कृत ब्रून कोश का निर्मान होता है. परागन एक प्राक्रम है जिसमें परागन पराकोश से वार्तिक कागरितक स्थानांत्रित होते हैं. आवरित्ति बीजी दोहरा निशेचन प्रदशित करते हैं क्योंकि प्रतिक ब्रून कोश में दो सनलयन युगमक सनलयन तथा त्री सनलयन होते हैं. युक्वनच ब्रून तथा प्रात्मिक ब्रून पोश कोशिका ब्रून पोश उतक गठित करती है। निशेचन के पश्चाद अंडाशय फल के रूप में तथा बीजान बीच के रूप में विक्सित होता है।